हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। तो अभी सुबह का टाइम हो रहा है और आजकल मेरी नींद बहुत जल्दी खुल जाती है, तो मैं सुबह सुबह उठ के थोड़ा बहुत टहल लेती हूँ। और अभी सुबह के बज रहे होंगे छः, साढ़े छः, इससे पहले ही मैं उठ गई थी। तो और उठने के बाद मैं टहलने आ गई और रात को थोड़ी बहुत हल्की फुल्की बारिश होने के कारण मौसम बहुत ही अच्छा और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और सुबह सुबह का ये जो हवा है ये शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो सुबह सुबह थोड़ा बहुत टहल लो तो पूरा दिन बहुत ही फ्रेश फील होता है। तो इधर मैं बगीचे में आई थी तो देखा कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा कद्दू के फूल खिल रहे हैं। तो अभी मैं सोच रही हूँ कि कद्दू के फूल मैं तोड़ लेती हूँ, क्योंकि इससे जो बड़ा बनता है ये मुझे बहुत ही पसंद है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसकी जो Recipe है बहुत ही सिंपल है, बहुत ही झटपट बन जाती है। तो मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगी बना के। और यहाँ पर कद्दू के पेड़ में ज़्यादा फूल तो नहीं लग रहे हैं, थोड़े बहुत ही फूल है, क्योंकि हमारे घर के लिए और ज़्यादा फूल चाहिए। तो अभी जितना फूल मिला है इसी से काम चलाऊंगी। और फ्रेंड्स, बहुत दिनों से मैंने vlog वीडियो नहीं दिए हैं मेरे चैनल पे, क्योंकि मेरी तबीयत बिल्कुल सही नहीं था और इस हालत में मुझे वीडियो शूट करने का भी मन नहीं कर रहा था। तो अभी एक दो दिन से मैं थोड़ा ठीक हूँ, तो इसलिए मैं वीडियो भी शूट कर पा रही हूँ। और देखिए मेरे हाथ में ये कद्दू का फूल है और इसे लेके अब मैं जाऊँगी किचन में और किचन में जाके मैं सुबह सुबह इसका बड़ा बना लूँगी। तो चलिए आप लोगों को भी मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे बड़ा बनाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर कद्दू के फूल को मैंने काट के अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है चावल का आटा और चावल के आटे में मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा हल्दी, और इसको मैं पानी से घोल लूँगी और ऐसा एक बैटर बना लूँगी। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से बनाना है। और मुझे लगता है ये वड़ा बनाना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है और बहुत ही टेस्टी बनता है, ये कोई भी बना सकता है। और यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था पहले से, और फिर मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है और देखिए तेल भी गर्म हो गया है। तो फ्रेंड्स, तेल गर्म होने के बाद फूल को बैटर में से डिप करके बस तेल में डालना है और एक एक करके यहाँ पर देखिए मैंने डाल दिए हैं, चार एक साथ मैंने डाल दिए हैं। और फिर एक साइड से फ्राई होने के बाद इसको दूसरे साइड से भी फ्राई कर लूँगी मैं। तो और ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने फ्राई कर लिया है।
अभी थोड़े बहुत और बच रहे हैं तो उसको भी मैं सेम प्रोसेस से फ्राई कर लूँगी। तो अभी सुबह का चाय मैंने नहीं पिया है, चाय अभी बड़े बनाते बनाते मैंने बना लिया था तो मैंने साइड में रख दिया था, थोड़े बहुत बड़े और बनने बाकी थे। तो मैंने सोचा पहले बड़ा बना लेती हूँ, फिर चाय पी लूँगी। तो अभी बड़ा बनाने के बाद मैं चाय भी पीऊँगी। तो देखिए यहाँ पर बड़ा मेरा सारा बन गया है। तो अभी मैं चाय पी लूँगी और साथ में बड़े और बिस्किट भी खा लूँगी। तो चाय पीने के बाद नहा धोकर मैं आप लोगों के साथ मिलती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने नहा लिया है और अभी मैं थोड़ा बहुत तैयार हो रही थी। इस टाइम ज़्यादा तैयार होने का भी मेरे को बिल्कुल मन नहीं करता है। तो अभी मैं जाऊंगी घर से बाहर क्योंकि मेरे पैर में बहुत ज़्यादा सूजन आ रही है। तो मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत चल के आऊँगी तो सूजन भी कम हो जाएगा, क्योंकि चलने से मेरे पैरों का सूजन थोड़ा कम होता है।
देख ऊपर, देखो ऊपर।
हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, मामा के घर पे हूँ भाई।
जानवी उठो उठो, देखिए कितना ज्यादा गुस्सा है।
गुस्सा हो गई बेचारी।
उठो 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 जल्दी।
हम ना इसे लेने जा रहे थे, इसने सोचा कि हाँ हम इसे लेने नहीं जाएंगे।
अरे आदू अच्छी है ना?
हाँ।
आदू, आदू अच्छी हो ना? ये देखो कितनी सुंदर आदू है हमारी।
और देखिए यहाँ पर जानवी का गुस्सा कितना तेज़ है, ये बात बात पे गुस्सा होके बैठ जाती है, दिन में पचास बार गुस्सा होती है।
<laughs> स्माइल आदू,
नहीं,
তুমি একটু হেসে দাও।
थोड़ा सा हंस दो आदू। हम तो चॉकलेट खा रहे हैं।
तो मैं घूम फिर कर घर पे आ गई हूँ और अभी हो गई है शाम। तो शाम को यहाँ पर फ्रोज़न मोमोज़ स्टीम कर रही हूँ मैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर अच्छा मोमोज़ नहीं मिलता है तो इसलिए हमें बाहर से लाके रखना पड़ता है। तो ये बाहर से लाके रख दिया था। तो यहाँ पर देखिए स्टीम हो गया है और मैं इसको निकाल लूँगी। और ये बहुत अच्छे से स्टीम हो गया है, लग ही नहीं रहा है कि फ्रोज़न मोमोज़ है। और मुझे आजकल बहुत ज़्यादा चटपटा खाने का मन करता है, पर ज़्यादा चटपटा भी नहीं खा सकती हूँ मैं, इसीलिए तो फिर भी आज मैं मोमोज़ तो खाऊंगी, क्योंकि इससे पहले मैंने एक दिन यहाँ से ही मोमोज़ मंगवाए थे तो वो बहुत ही बेकार मोमोज़ थे। तो अब जाकर मुझे अच्छे वाले मोमोज़ मिले हैं, तो अब मुझसे और कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो मैं सबसे पहले मोमोज़ खा लूँगी, फिर खा पी के आप लोगों के साथ में मिलती हूँ। तो मोमोज़ खाने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में रात का डिनर बनाने। तो यहाँ पर आधा खाना तो बन गया है। तो आज रात को खाने में बनाया है करेले की एक सब्ज़ी और बैंगन फ्राई, और यहाँ पर मैं बना रही हूँ अंडे की एक सब्ज़ी। तो यहाँ पर मैं उबले हुए अंडे को फ्राई कर रही हूँ। तो सारा खाना तो बन गया है, बस अंडे की एक सब्ज़ी ही बनाना बाकी है। तो यहाँ पर देखिए अंडा फ्राई हो गया है, तो मैं इसको निकाल लूँगी और अंडा और आलू का एक सब्ज़ी बना लूँगी मैं।
और आजकल शाम के टाइम बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही है और किचन में तो बहुत ज़्यादा ही उमस है और मुझे तो डबल गर्मी लगती है आजकल। तो देखिए यहाँ पर अंडा फ्राई हो गया है तो मैं अंडे को निकाल लूँगी। तो आलू तो मैंने पहले से उबाल के रख दिए थे और देखिए यहाँ पर अंडा भी मैंने निकाल लिया है और साइड में यहाँ पर मैं दूध भी गर्म कर रही हूँ। तो मैं अंडे की सब्ज़ी बहुत सिंपल तरीके से बनाऊंगी और देखिए मेरे पीछे फ्राई अंडे लेने के फ्राक में घूम रहे हैं कोई। और ये तो हमेशा ही होता है जब भी मैं अंडे की सब्ज़ी बनाती हूँ और अंडा फ्राई करके रख देती हूँ तो एक दो अंडे तो मेरे पतिदेव गायब कर ही देते हैं सब्ज़ी बनाने से पहले। तो यहाँ पर अंडे की सब्ज़ी के लिए मसाला भी बन गया है। तो मसालों में मैंने हरी मिर्ची, टमाटर और लहसुन डाले हैं। ज़्यादा मसाला मैं नहीं डालूँगी इसीलिए। और यहाँ पर सबसे पहले मैं इसके अंदर मसालों के अंदर आलू डाल दूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने आलू डाल दिए हैं। अब मैं आलू और मसालों को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ये देखिए आलू और मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसके अंदर अंडा डाल दूँगी। तो अंडा डालने के बाद मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने पानी ऐड कर दिया है और ये देखिए बहुत ही सिंपल सब्ज़ी बनके तैयार है। और फिर मैंने ऊपर से इसमें जीरा पाउडर डाल दिया है।
तो अंडा आलू की सब्ज़ी बनके तैयार है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और देखिए खाना बनाने के बाद किचन का क्या हाल होता है, इतना सारा बर्तन। तो ये सबके साथ ही होता होगा। तो अभी मैं सारे बर्तन एक एक करके धो लूँगी और किचन को भी अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और देखिए बातों बातों में मेरे सारे बर्तन धुल गए हैं और किचन भी एकदम साफ़ हो गए हैं। तो फिर मिलूँगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।